अब two dimensional river boat problem में कई सारे केसेज बनते हैं, जिनमें कि जो पहला केस बनता है उसको कहा जाता है डायरेक्ट क्रॉसिंग। डायरेक्ट क्रॉसिंग या शॉर्टेस्ट पाथ, है ना। तो इस केस में क्या होता है कि जो बोट है वो रिवर बैंक के परपेंडिकुलर क्रॉस करना चाहता है, है ना। अगर फिगर से समझें, हमने यहाँ पर एक रिवर बनाया हुआ है फिगर में, तो जो रिवर है वो एक्स डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। इधर रिवर कह लें या वाटर कह लें, एक्स डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है और रिवर बैंक के परपेंडिकुलर है एक लाइन ए बी। तो जो बोट है वो डायरेक्ट ए से बी की तरफ जाना चाहता है, है ना, मतलब कि रिवर बैंक के परपेंडिकुलर जाना चाहता है। तो अगर कोई ऑब्जर्वर ग्राउंड पर बैठा होगा, जो कि ग्राउंड के रेस्पेक्ट में रेस्ट पर है, इसको ये जो बोट है वो डायरेक्ट ए से बी की तरफ जाते हुए दिखना चाहिए, यानी कि बोट की वेलोसिटी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में ये ए से बी की तरफ होना चाहिए। ये तभी पॉसिबल है जब जो बोट है वो कहीं इस डायरेक्शन में चलने की कोशिश करे। ये जो डायरेक्शन बनाया, एक्चुअली में ये डायरेक्शन किस वेलोसिटी की है, ये जो इंजन वाली वेलोसिटी है, यानी जो वी वी आर है, इसकी जो डायरेक्शन है वो इधर है। मतलब कि जो लाइन ए बी है वहाँ से थीटा एंगल पर कुछ इधर जाने की कोशिश कर रहा है, ठीक। वैसा इसलिए है कि आप देखेंगे, हम लोग जानते हैं Relative Motion का जो बेसिक इक्वेशन है रिवर बोट प्रॉब्लम में, वो होता है V V R is equal to V V minus V R. ये वेक्टर फॉर्म में हम लोग लिखेंगे। तो जो वी वी है इसको हम लोग लिख सकते हैं V V R plus V R, यानी इंजन वाली वेलोसिटी और वाटर वाली वेलोसिटी दोनों को ऐड करने से ये ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बोट की वेलोसिटी मिलती है, ठीक है।
तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये तो इंजन वाली वेलोसिटी हो गई और बोट जो वाटर वाली वेलोसिटी है वो वी आर ऐसी है, इसको पैरेलल हम शिफ्ट करके ऐसे लिख सकते हैं। ये जो है यहाँ पर ये हो गया वी आर, ठीक है। अब वी वी आर और वी आर दोनों को ऐड करने से ये रिजल्टेंट मिलेगा वी वी, है ना। आप देख सकते हैं यहाँ क्या बताया गया कि वी बी आर और वी आर दोनों का वेक्टर सम वी बी होता है। तो यहाँ पर देखेंगे कि वी बी आर वी आर का वेक्टर सम वी बी ऐसे दिख रहा है, वी बी आर का जो हेड है वो वी आर के टेल से मिल रहा है, तो फ्री टेल यहाँ पर हो गया और इसका फ्री हेड यहाँ पर हो गया, इनको ज्वाइन करेंगे तो रिजल्टेंट आएगा वी बी। यानी जो बोट है उसको ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ए बी की तरफ जाना है तो उसको कहीं इस वी बी आर के डायरेक्शन में, कहीं इस डायरेक्शन में चलने की कोशिश करनी चाहिए, है ना। आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो बोट है उसका जो एंगल है ऐसे, मतलब कि जो हमने थीटा दिखाया है उस थीटा का एंगल कुछ ऐसा बन रहा है, है ना, यहाँ से ये एंगल थीटा है, ठीक है। तो अब अपनी जो बोट है वो हमेशा इस थीटा एंगल पर चलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो पहुंचेगा कहाँ पर, वो इस तरह से चलते हुए वो पहुंचेगा बिल्कुल सीधा यहाँ पर, है ना। आप देखेंगे कि चलने की कोशिश कर रहा है यहाँ से इधर, लेकिन वाटर फ्लो हो रहा है इधर, इसलिए ये बोट अल्टीमेटली पहुंच रहा है ऐसे, ठीक है। तो उसी केस को वेक्टर फॉर्म में यहाँ दिखाया गया है कि जो वी बी आर है, वी बी आर इस डायरेक्शन में चलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन पहुंच किधर रहा है, इधर। अब इस केस में ये डायरेक्ट ए से बी तक पहुंच पाएगा, ठीक है। तो चूंकि इसको डायरेक्ट ए से बी की तरफ जाना है तो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में जो वेलोसिटी है वी बी वो ए से बी की तरफ होना चाहिए, है ना। और जो इंजन वाले वेलोसिटी है वो किसी एंगल थीटा पर होना चाहिए, यानी इस थीटा एंगल पर चलने की कोशिश करेगा तो पहुंचेगा कैसे, ए से बी की तरफ, ठीक। अच्छा, अब जब हम बात करते हैं सिर्फ वी बी की, है ना, तो वी बी के दो कंपोनेंट होते हैं, ये आगे हमने यहाँ पर पहले ड्राइव किया था, है ना। वी बी के दो कंपोनेंट होते हैं, एक एक्स डायरेक्शन में और एक वाई डायरेक्शन में। जो ये जो कंपोनेंट है वाई डायरेक्शन में, ये इसको क्रॉस कराने में हेल्प करता है। मतलब कि इस एंड से इस एंड तक पहुंचाने में मदद कौन करता है कंपोनेंट? ये वाला। और ये वाला जो कंपोनेंट है ये इसको बहा करके ले जाता है इधर, ठीक। तो अब जो है इस बोट को इधर बहना नहीं है, मतलब ए से चूंकि इसको सीधा जाना है ए से बी तक, तो इसको एक्स डायरेक्शन में थोड़ा भी नहीं जाना है, यानी एक्स डायरेक्शन वाला जो कंपोनेंट है ये, ये होना चाहिए ज़ीरो, है ना। तो ये कहा जा सकता है for direct crossing V X is equal to V R minus V B R sine theta should be equal to zero, ठीक है। तो ये ज़ीरो इसलिए होना चाहिए क्योंकि इसको इधर बहना है ही नहीं, उसको ग्राउंड के रिस्पेक्ट में सिर्फ वाई डायरेक्शन में जाना है। मतलब ये वाई डायरेक्शन वाली वेलोसिटी तो रहेगी, ये वाली इसको नहीं रहनी है, इसलिए इसको हमने ज़ीरो कर दिया। तो यहाँ से एक रिलेशन आएगा V R is equal to V B R sine theta, और यहाँ से साइन थीटा का जो वैल्यू है वो आ गया V R by V B R, ठीक है। तो ये जो थीटा है, ये थीटा है, ये एक्चुअली में ये वाला थीटा बता रहा है। आप इस ट्रायंगल में देखेंगे जो ट्रायंगल बन रहा है, एक वी बी आर, एक वी आर और एक वी बी में, इसमें साइन थीटा का वैल्यू आप निकालेंगे तो आएगा V R by V B R, ठीक है। ये भी यहाँ से आ रहा है। तो इसमें जो थीटा है वो ये बता रहा है कि कितने एंगल पर बोट को चलने की कोशिश करनी चाहिए, यानी इंजन की वेलोसिटी किस एंगल पर होनी चाहिए जिससे कि ये डायरेक्ट क्रॉस कर सके। तो यहाँ से थीटा जो है पता चलता है, यानी डायरेक्शन पता चलता है। तो कह सकते हैं डायरेक्शन फॉर डायरेक्ट क्रॉसिंग, सीधे पार करने के लिए इस डायरेक्शन में चलना चाहिए, यानी इस थीटा पर चलना चाहिए। तो अगर कोई पूछे तो हम लोग यहाँ से थीटा का वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो थीटा का जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा sine inverse V R divided by V B R, ठीक है। तो इतने एंगल पर इस बोट को चलने की कोशिश करनी चाहिए, तब ये सीधा पहुंच पाएगा, ठीक। अच्छा, यहां से एक कंडीशन और निकलता है, चूंकि साइन थीटा का जो वैल्यू है वो हमेशा वन या वन से छोटा होता है, है ना। हम लोग ये लिख सकते हैं कि जो साइन थीटा है वो लेस देन वन होता है, यानी कि जो V R by V B R है ये लेस देन वन होता है, यानी कि जो वी आर है वो लेस देन वी वी आर होगा इस कंडीशन में, डायरेक्ट क्रॉसिंग के केस में। ठीक है, अब कहेंगे कि यहाँ पर हमने वन को छोड़ क्यों दिया, साइन थीटा का वैल्यू वन से कम ही क्यों लिया, वन के इक्वल क्यों नहीं लिया, है ना। तो अब देखेंगे कि साइन थीटा का वैल्यू वन तभी आता है जब थीटा 90 डिग्री लेंगे, और अगर ये थीटा हमने 90 ले लिया तो जो वी बी आर है वो बिल्कुल हो जाएगा रिवर फ्लो के अपोजिट, है ना। यानी कि रिवर फ्लो के अपोजिट हो गया इंजन वाली वेलोसिटी, और वाटर की वेलोसिटी जो है रिवर फ्लो के डायरेक्शन में है, यानी कि जो नेट वेलोसिटी होगी वो रिवर फ्लो के पैरेलल होगी, परपेंडिकुलर थोड़ी भी वेलोसिटी नहीं आएगी, यानी ये क्रॉस नहीं कर पाएगा, है ना। उस केस में क्या होगा कि ये one dimensional river boat problem जो हमने पढ़ा था अपस्ट्रीम मोशन वाला, वो केस बन जाएगा जब थीटा 90 डिग्री रखेंगे। तो उस केस में ये सीधा चलता रहेगा, या या तो अपस्ट्रीम में चल रहा होगा या डाउनस्ट्रीम में चल रहा होगा, है ना। ये क्रॉस नहीं कर पाएगा। क्रॉस करने के लिए ये जरूरी है कि इसका वी बी आर का एक कंपोनेंट ए बी लाइन के अलोंग आना चाहिए, है ना। आप देखेंगे कि जब थीटा 90 कर देंगे तो वी वाई जीरो हो जाएगा, और वी वाई जीरो होने का मतलब कि परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में वेलोसिटी जीरो हो गई, यानी कि पार नहीं कर पाएगा, इसलिए हमने थीटा जीरो यहाँ पर हटा दिया। तो इसका मतलब ये लिया हमने कि sine theta less than one हो सकता है, 90 नहीं लिया यहाँ पर, ठीक। अब यहाँ से जो कंडीशन ये निकला कि V R less than V B R होना चाहिए, ये एक कंडीशन है डायरेक्ट क्रॉसिंग के लिए, है ना। इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि दिस इज कंडीशन फॉर, ये जो बॉक्स में कंडीशन लिखा है ये है कंडीशन फॉर डायरेक्ट क्रॉसिंग। इसका मतलब ये हुआ कि अगर डायरेक्ट क्रॉस करना है, अगर शॉर्टेस्ट पाथ से जाना है, तो बोट की वेलोसिटी वाटर की वेलोसिटी से बड़ा होना चाहिए, तभी ये पॉसिबल है, अदरवाइज पॉसिबल ही नहीं डायरेक्ट क्रॉस करना। ठीक है, इसको हम लोग फिर से लिखते हैं कि for direct crossing boat velocity, boat velocity मतलब कि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वी बी आर की, जो इंजन वाली वेलोसिटी है, should be greater than greater than velocity of water और रिवर, जिसको कि हम लोग वी आर कहते हैं। तो ये कंडीशन हो गया कि बोट की वेलोसिटी वाटर वेलोसिटी से ज़्यादा होगी तभी पार कर पाएगा। ठीक, अब मान लेते हैं कि इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। ठीक है, अगर सेटिस्फाई कर रहा है तो क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा, है ना। Time taken to cross the river, cross the river in direct crossing, direct crossing. तो आप देखेंगे कि हम लोग एक फिर से फिगर बना देते हैं। ये रिवर हो गया है ना, और जो बोट है उसको डायरेक्ट ए से बी तक की तरफ जाना है। ये है पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी, इधर जाना है उसको। रिवर का जो विड्थ है उसको हम लोग मान लेते हैं कि डब्लू है। ठीक, तो बोट की जो वेलोसिटी होगी इस डायरेक्शन में हम लोग कह सकते हैं कि ये वी बी है, जैसा कि हमने अभी फिगर में देखा था कि अगर बोट को डायरेक्ट क्रॉस करना है तो सारा वी बी किधर होना चाहिए, ए से बी की तरफ, है ना। और साथ में ये भी देखा कि बोट की वेलोसिटी जो भी होगी वो सारा वाई डायरेक्शन में ही होना चाहिए, एक्स डायरेक्शन में ज़ीरो हो गया, है ना। तो ये जो वी बी है एक्चुअली में ये वी वाई भी होना चाहिए क्योंकि वी एक्स ज़ीरो हो चुका है, है ना। ये जो बोट की वेलोसिटी है उसको हम लोग लिख सकते हैं सिर्फ वी वाई, क्योंकि वी एक्स ज़ीरो है। ये जो वी वाई क्या है, इसी वी वी का कंपोनेंट है वाई डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन ज़ीरो है तो वी वी सारा वी वाई के इक्वल हो जाएगा। और ये जो है ये कितना होना चाहिए, इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये आया है V B R cos theta, है ना। ये आया था, हमने अभी यहाँ पर लिखा है। आप देखेंगे कि जो वी बी वाई होता है ये होता है V B R cos theta, जिसमें थीटा क्या है, थीटा ये एंगल है, ये वाला एंगल है जिस एंगल पर ये जाने की कोशिश कर रहा है, ये थीटा है। तो इस थीटा का वैल्यू अगर इसमें रखेंगे तो हम लोग इस वी वी का वैल्यू कह लें या वी वाई का वैल्यू कह लें, वो निकाल सकते हैं। तो V B is equal to V Y is equal to V B R cos theta is equal to V B R under root cos theta को लिख सकते हैं one minus sine square theta, यानी V B R under root one minus sine theta का जो वैल्यू हमने अभी निकाला था वो आया था V R by V B R, उसका होल स्क्वायर है क्योंकि यहाँ साइन स्क्वायर थीटा है। ठीक है, तो अगर इसको देखा जाए तो और सिंपल फॉर्म में हम लोग ऐसे लिख सकते हैं V B R cos theta is equal to under root V B R square minus V R square. इस टर्म को सिंप्लीफाई करने पर ये रह जाएगा। ठीक, तो इस बोट को जो है इस रिवर को पार करना है तो ए से बी तक जाने में डिस्टेंस कितना चलना है, W, और इधर वेलोसिटी कितनी है, वी बी कह लें या वी वाई या V B R cos theta. तो हमने पता करना है time taken to cross the river in direct crossing. तो इस टी को लिख सकते हैं distance travel W divided by V Y, Y direction में जो वेलोसिटी है, है ना। इसको फिर से यहाँ लिखते हैं T is equal to W divided by V Y लिख सकते हैं, या इसको हम लोग वी बी भी लिख सकते हैं, W divided by V Y is equal to W by V B. V B V Y equal है, is equal to W by V B R, cos theta भी लिख सकते हैं, और W by under root V B R square minus V R square ये भी लिख सकते हैं। तो इतने टाइम में ये जो बोट है वो सीधा पार कर जाएगा। ठीक है, तो हमने क्या पता किया अभी, अगर डायरेक्ट क्रॉस करना हो तो इस पर्टिकुलर एंगल पर चलना पड़ेगा, इस थीटा पर चलना पड़ेगा। अगर इस थीटा पर चलेगा तो पार करने में कितना समय लगेगा, इतना समय लगेगा। और पार करने का, डायरेक्ट क्रॉस करने का कंडीशन क्या होना चाहिए, कंडीशन हमने ये निकाला कि बोट की जो वेलोसिटी है वो वाटर की वेलोसिटी से ज़्यादा होना चाहिए, तभी सीधा पार कर सकता है। इस केस में ये जो बोट है वो डायरेक्ट क्रॉस इसलिए कर पा रहा है क्योंकि एक्स डायरेक्शन वाला जो उसका कंपोनेंट है वेलोसिटी का, उसको हमने पहले ही ज़ीरो कर दिया है और वाई डायरेक्शन में सिर्फ वेलोसिटी इसका बचा हुआ है जो कि इसको सीधा ए से बी की तरफ ले जाता है। ठीक, तो ये पहला केस हो गया डायरेक्ट क्रॉसिंग का। इसके बाद दूसरा केस होता है, उसको कहा जाता है minimum time taken to cross the river. इसको देखते हैं।
इस दूसरे केस को कहा जाता है minimum time taken to cross the river, है ना। तो इस केस में क्या है कि हमें कहा गया कि चाहे किसी भी एंगल पर बोट को भेजो, हमेशा उसको मिनिमम टाइम में पार करना है। ये मतलब नहीं है कि परपेंडिकुलर जाए या किसी एंगल पर जाए, जिस एंगल पर भी बोट क्रॉस करे लेकिन कम से कम समय में पार करना है, ठीक है। तो अभी जो हमने जनरल केस एक डिराइव किया था, उस जनरल केस में देखते हैं। अब देखेंगे ये जनरल केस के लिए था, है ना। डायरेक्ट क्रॉसिंग तो पहला केस था, उससे पहले हमने एक जनरलाइज फॉर्म में पता किया था कि जो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बोट की वेलोसिटी है उसका एक्स डायरेक्शन में कंपोनेंट इतना होता है और वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट इतना होता है, है ना। इसको फिर से यहाँ पर हम लोग लिखते हैं। यहाँ पर ये जो बोट है, जो भी बोट होगा उसकी वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में हम लोग लिखते हैं V R minus V B R sine theta, है ना। और जो वाई डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी का जो कंपोनेंट होता है उसको हम लोग लिखते हैं V B R cos theta. और ये ध्यान रखना है कि ये जो वेलोसिटी हमने लिखा है ये एक्चुअली में वी बी का कंपोनेंट है। वी बी क्या है? Velocity of boat with respect to ground, यानी बाहर जो ऑब्जर्वर बैठा है इसके रेस्पेक्ट में बोट की वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में इतनी होती है और वाई डायरेक्शन में इतनी होती है, ठीक। अगर ऐसा मान लिया जाए कि ये जो रिवर है इसका विड्थ है डब्लू, है ना, इसका जो विड्थ है उसको मान लेते हैं कि डब्लू है, ठीक। तो इस डब्लू विड्थ को पार करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। ये पहले जनरल केस निकालते हैं। In general time taken, time taken to cross the river at और क्रॉस द रिवर, इसका वैल्यू हम लोग निकालते हैं। टी का जो वैल्यू होना चाहिए वो होना चाहिए रिवर का विड्थ डिवाइडेड बाई जो पार करने में जो वेलोसिटी हेल्प करेगा, यानी कि वाई डायरेक्शन वाली वेलोसिटी। वाई डायरेक्शन में चलना है डिस्टेंस डब्लू और वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी है वी वाई, है ना। या इसको हम लोग लिख सकते हैं W by V B R cos theta, ठीक है। यहाँ पर जो है इस टाइम को हमें मिनिमम करने के लिए कहा गया, फॉर Minimum T, minimum T cos theta should be maximum, है ना। कॉस थीटा मैक्सिमम होने का मतलब कॉस थीटा का वैल्यू वन होना चाहिए। अब देखेंगे इस टी को मिनिमम करना है तो डिनोमिनेटर को मैक्सिमम होना पड़ेगा ना। हम लोग इसमें रिवर का वेट चेंज कर सकते हैं, बोट की जो इंजन वाली वेलोसिटी है वो भी फिक्स्ड है। हमारे हाथ में क्या है चेंज करना, थीटा का। थीटा क्या होता है, थीटा आप देखें जो हमने जो, जो जनरल केस लिया था, हमने पहले माना था कि जो इंजन वाली वेलोसिटी है वो परपेंडिकुलर से थीटा एंगल पर इधर की तरफ जा रही है, तो ये थीटा है। जो रिवर बैंक का परपेंडिकुलर डायरेक्शन है उससे थीटा एंगल पर बोट चलने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो ये थीटा है, तो ये थीटा हम लोग चेंज कर सकते हैं, है ना। हम बोट को अलग अलग डायरेक्शन में ले सकते हैं। थीटा का वैल्यू हम जीरो कर देंगे तो इंजन वाली वेलोसिटी हो जाएगी इधर, 90 डिग्री कर देंगे तो इंजन वाली वेलोसिटी हो जाएगी इधर, है ना। थीटा है हमारे हाथ में चेंज करने का, तो हम लोग यहाँ पर थीटा चेंज करके कॉस थीटा का वैल्यू ऐसा करेंगे कि वो मैक्सिमम हो जाए, यानी थीटा का वैल्यू होना चाहिए ज़ीरो डिग्री। अब थीटा ज़ीरो होने का मतलब क्या हुआ, आप इस फिगर से देखें तो अगर इस थीटा को ज़ीरो कर देंगे तो ये वी बी आर किधर हो जाएगा, वी बी आर आ जाएगा इधर की तरफ, है ना। मतलब कि ऐसा हो जाएगा, इस फिगर में बात करें तो अगर ये है पॉइंट ए और ये है बी, तो थीटा ज़ीरो होते ही वी वी आर इधर हो जाएगा और जो वी आर होता है, है ना, इसको हम लोग कह सकते हैं कि ये हो गया V B R A B के लाइन में थीटा ज़ीरो होते ही ये होता है वी आर, और इन दोनों को ऐड करने से आता है वी बी, ठीक है। तो थीटा ज़ीरो होते ही जो है ये टाइम मिनिमम हो जाएगा। तो मिनिमम टाइम कितना होगा, so T minimum is equal to W by V V R. Theta को हमने ज़ीरो कर दिया है तो ये कॉस थीटा का वैल्यू वन रख दिया इसमें, तो ये हो गया मिनिमम टाइम, ठीक है। इतने टाइम में ये क्रॉस करेगा। अब आप देखेंगे कि इसको वी वी आर को इधर करने से, क्योंकि वी आर इधर है तो ये जो बोट है वो कैसे चलेगा, वो इस डायरेक्शन में कहीं जाएगा, यानी कुछ बह करके चला जाएगा। ठीक है, अब इसको ऐसे करने से कैसे मिनिमम टाइम में क्रॉस कर गया, तो आप देखेंगे कि इसकी जो ये वाली वेलोसिटी थी वो इंजन वाली वेलोसिटी का एक कंपोनेंट था, है ना, एक कंपोनेंट था। कंपोनेंट हमेशा इस वेलोसिटी वी वी आर से छोटा होता है, ठीक। और यही वाली जो वेलोसिटी है V V R cos theta, ये पार करने में यूज होता था। हमने क्या किया था, W by V V R cos theta. ये स्पीड जितना ज़्यादा होगा उतना ही टाइम कम होगा, है ना। तो इस स्पीड को सबसे ज़्यादा कब कर सकते हैं, यानी इंजन वाली वेलोसिटी हो सारी मोड़ देंगे इधर ही। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने बोट की वेलोसिटी पूरी लगा दी इधर पार करने में, बोट की वेलोसिटी को थोड़ा भी इधर उधर नहीं रखा, सारी वेलोसिटी हमने मोड़ दिया ए बी के अलोंग, ताकि जल्दी से जल्दी पार कर जाए। और रिवर का जो है, इस रिवर का जो फ्लो है उसको तो हम नहीं चेंज कर सकते, वो तो हमेशा एक्स डायरेक्शन में ही रहेगा। ठीक, तो अब ऐसा करने से थीटा को जीरो रखने से मिनिमम टाइम में क्रॉस तो कर गया, लेकिन अब ये कुछ बह करके चला जाएगा आगे। तो जितना ये आगे बह करके जाता है इसको कहा जाता है ड्रिफ्ट, है ना। ड्रिफ्ट एक क्वांटिटी होता है, इसको कहा जाता है drift along river flow during the crossing of crossing of river in minimum time. मतलब मिनिमम टाइम में क्रॉस कर रहा है तो उस दौरान उस समय में कितना ये बह करके आगे निकल जाएगा उसको जाना तो था ए से बी, कितना बह करके इधर आगे निकल गया, इसको कहा जाता है ड्रिफ्ट। ड्रिफ्ट का मतलब एक तरह से कह सकते हैं डिस्प्लेसमेंट अलोंग रिवर फ्लो, है ना। ये जो ड्रिफ्ट वर्ड है इसको आप डिस्प्लेसमेंट भी कह सकते हैं। ये हो गया displacement along river flow during the crossing of river in minimum time. ठीक है, तो आप देखेंगे कि इधर फ्लो के डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी बची है, ये वेलोसिटी बची है V R minus V V R sine theta, है ना। तो इसको बहा कर ले जाने में, इधर ले जाने में कौन सी वेलोसिटी मेजर कर, मदद करेगी, तो ये वाली, ये जो वी एक्स वाली वेलोसिटी है ये मदद करेगी। तो कह सकते हैं जो ड्रिफ्ट है उसको हम लोग लिखेंगे एक्स डायरेक्शन वाली velocity into जो मिनिमम टाइम है जितना देर में क्रॉस करेगा उतना ही समय है उसके पास उधर बहने के लिए, ठीक। तो जो वी एक्स है वो डायरेक्ट यहाँ से भी लिख सकते हैं, वी आर के बराबर आएगा, या आप यहाँ से भी लिख सकते हैं, यह आएगा V R minus V B R sine theta, जिसमें से थीटा ज़ीरो है, V R minus V B R sine theta into T minimum. इसमें से थीटा अपना ज़ीरो आ गया है क्योंकि मिनिमम टाइम क्रॉस कर रहा है, तो थीटा का वैल्यू ज़ीरो है, है ना। तो यहाँ पर रख देंगे, थीटा ज़ीरो रखने से ये गायब हो जाएगा और ये पूरा टर्म हो जाएगा वी आर, जो यहाँ दिख भी रहा है, है ना। वी वी आर सारा हो गया ए बी के लॉन्ग, और जो वी आर है यही सिर्फ रह जाएगा, बहाने के काम में आएगा। तो वी आर और मिनिमम टाइम जो है हमने निकाला यहाँ पर, ये निकाला है W by V V R, W by V V R. तो मिनिमम टाइम में जो ड्रिफ्ट आया वो आ गया W into V R divided by V V R, ठीक है। और इसके बाद जो थर्ड केस होता है उसको हम लोग पढ़ेंगे अभी। तो two dimensional river boat problem है, अभी तक हमने दो केसेस पढ़े। पहला पढ़ा था डायरेक्ट क्रॉसिंग वाला मेथड, तो सेकंड पढ़ा वो मिनिमम टाइम वाला केस था, और जो थर्ड हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ये होता है मिनिमम ड्रिफ्ट का case. Minimum drift if velocity VVR is fixed. जैसा कि हमने बताया कि वीवीआर जो होता है वो बोट की इंजन वाली वेलोसिटी होती है। अगर ये वेलोसिटी फिक्स्ड हो तो मिनिमम ड्रिफ्ट का मतलब है कि वो जहाँ डायरेक्ट क्रॉस करना चाहता था उससे कितना ज़्यादा जो है उधर ड्रिफ्ट कर जाएगा, उधर बह जाएगा, है ना। इसको ऐसे समझते हैं एक फिगर से, जैसे यूँ मान लें कि ये जो है रिवर के दो बैंक हो गए और इसमें जो रिवर के अंदर जो बोट है उस बोट की जो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी होती है उसके दो कंपोनेंट होते हैं, ठीक, एक कंपोनेंट होता है इधर vx, जिसको कि हम लोग कहते हैं V R minus V V R sine theta, और एक कंपोनेंट होता है y डायरेक्शन में, इसकी वैल्यू आती है V V R cos theta. ठीक है, अब देखेंगे कि जनरल केस हमने जब डिराइव किया था तो उसमें ये पता किया था कि ये जो है ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बोट की जो वेलोसिटी है उसके दो कंपोनेंट है, एक्स डायरेक्शन में है, एक्स डायरेक्शन में है V X is equal to V R minus V V R sine theta, और वाई डायरेक्शन में है V Y is equal to V V R cos theta. तो यही सारे वैल्यूज हमने दोबारा यहाँ पर लिखे हैं। ठीक है, तो ये वाली जो वेलोसिटी है, ये वाली वेलोसिटी इसको जो बोट है उसको जाना तो होता है, क्रॉस करना होता है ए से बी की तरफ, लेकिन ये वाली वेलोसिटी इसको बहा करके इधर कहीं आगे ले जाती है, है ना। तो ये कुछ ड्रिफ्ट कहते हैं इसको कि एक्स डायरेक्शन में जितना बोट बह करके चला गया होगा उसको कहा जाता है ड्रिफ्ट। जाना था ए से बी, लेकिन बी से कितना एक्स डायरेक्शन में बह करके चला गया उसको ड्रिफ्ट कहा जाता है। तो इस ड्रिफ्ट डी को हमें मिनिमाइज करना है। ठीक है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि अगर बोट डायरेक्ट क्रॉस कर जाए तो उस केस में ड्रिफ्ट ज़ीरो हो जाएगा, और ज़ीरो से मिनिमम तो कुछ भी नहीं हो सकता, है ना। तो पहला केस ये बनता है, इस, इसके अंदर मिनिमम ड्रिफ्ट के अंदर हम लोग दो केसेज बनाएंगे। पहला केस ये कर सकते हैं when V V R is greater than V R. ये कंडीशन होता है जब डायरेक्ट क्रॉसिंग पॉसिबल हो, है ना। डायरेक्ट क्रॉस करने का जो कंडीशन होता है वो हमने कैलकुलेट किया था, है ना। वो केस आप देख सकते हैं कि वो केस हमने यहाँ पर निकाला था डायरेक्ट क्रॉसिंग में कि V R less than V V R, यानी वी वी आर बड़ा होना चाहिए वी आर से, तब डायरेक्ट क्रॉसिंग होता है। ठीक है, तो अगर ऐसा कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा हो, बोट की वेलोसिटी रिवर की वेलोसिटी से ज़्यादा हो, तो डायरेक्ट क्रॉस कर जाएगा। तो कह सकते हैं then direct crossing, direct crossing is possible. तो डायरेक्ट क्रॉसिंग पॉसिबल का मतलब अगर ए से बोट चलेगा तो सीधा बी तक पहुंच जाएगा और इस डी का वैल्यू हो जाएगा ज़ीरो, है ना। Then So D minimum will be equal to zero. ठीक, तो जब तक बोट की वेलोसिटी अगर हमें ज़्यादा दी हुई है वाटर की वेलोसिटी से तो उसको डायरेक्ट क्रॉस करा सकते हैं, है ना। डायरेक्ट क्रॉस करा देंगे और उस केस में ड्रिफ्ट हो जाएगा ज़ीरो, जो कि मिनिमम होगा। अब दूसरा केस ये बनता है कि जब V B R V R से बड़ा नहीं हो, है ना, when V B R is less than V R, then direct crossing is not possible. Direct crossing is not possible. अगर डायरेक्ट क्रॉसिंग पॉसिबल नहीं है तो कुछ ना कुछ बह जाएगा, है ना। और जब बहेगा तो कितना बहेगा ये हम लोग निकाल सकते हैं यहाँ पर। तो इस केस में पहले तो हम ये पता करेंगे कि इन जनरल क्रॉस करने में बोट को कितना टाइम लगता है, है ना। वो हम लोग पहले भी वैसे पता कर चुके हैं, फिर एक बार पता करेंगे कि अगर रिवर का विड्थ है W और इस y डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है ये है V B R cos theta, है ना, जो कि पार करने में हेल्प करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि in general, in general time taken by boat to cross the river is equal to T is equal to जो विड्थ है W divided by velocity, इसको हम लोग कहते हैं वी बी वाई कहते हैं, इसको वी वाई लिखते हैं, is equal divided by V Y. तो W divided by V Y का वैल्यू है V B R cos theta. ठीक है, ये वैल्यू हमने तभी निकाला था जब मिनिमम टाइम वाला केस हम लोग पढ़ रहे थे। आप देखेंगे यहाँ पर मिनिमम टाइम वाला जो केस है, है ना, इसमें भी हमने यहाँ पर फाइंड किया हुआ है in general time taken to cross the river W by V Y, W by V B R cos theta. तो यही वैल्यू हमने दोबारा फाइंड करी है कि जब किसी भी जनरल थीटा पर एंगल पर चल रहा होगा तो पार करने में कितना टाइम लेगा, तो इतना टाइम लेगा और इतना टाइम लेगा पार करने में, लेकिन इसके पास एक वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में भी है जो कि इसको इस डायरेक्शन में बहा करके ले जाएगा, है ना। तो कह सकते हैं कि drift during crossing the river, crossing the river. तो जो ड्रिफ्ट होगा उसको हम लोग लिख सकते हैं we x into T. अब we x जो है हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये है V R minus V B R sine theta होता है, V R minus V B R sine theta होता है। यहाँ भी चाहें तो लिख सकते हैं, ये होता है V R minus V B R sine theta, और जो टाइम है क्रॉस करने का वो होता है इतना, W divided by V B R cos theta. ठीक है, तो ये जो ड्रिफ्ट हो गया जनरल केस में, मतलब कि किसी भी थीटा पर चलेगा तो इतना ड्रिफ्ट होगा, है ना। इसको फिर से लिखते हैं, इसको उन्होंने लिखेंगे V R minus V B R sine theta into W divided by V B R cos theta. ये है जनरल, मतलब किसी भी एंगल पर थीटा, किसी एंगल थीटा पर चलेगा तो इतना ड्रिफ्ट होगा। ठीक, तो अब ये देख सकते हैं कि जो ड्रिफ्ट है वो थीटा डिपेंडेंट है, यानी थीटा का फंक्शन है। तो for minimum drift, minimum drift D, D differentiation of drift with respect to theta should be equal to zero. तो क्या करेंगे, इनको डिफ्रेंशिएट करते हैं। पहले तो इनको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, है ना। इनको सिंप्लीफाई करेंगे तो जो d है, d का जो वैल्यू है यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं, यह आएगा V R into W by V B R into sec theta minus W tan theta. ये जो एक इक्वेशन है इसी से ये आ जाएगा, है ना। तो अब इसको हम लोग क्या करेंगे, अगर डिफरेंशिएट करेंगे d d by d theta, इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करते हैं तो इसमें से ये जो टर्म है V R into W divided by V B R, ये कांस्टेंट टर्म है। सेक थीटा का डिफरेंशिएशन होता है sec theta into tan theta minus W, tan theta का डिफरेंशिएशन होता है सेक स्क्वायर थीटा, और इसको हमें ज़ीरो करना है। ठीक है, ऐसा हम लोग क्यों कर रहे हैं, हम लोग मैक्सिमा मिनिमा वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई कर रहे हैं जो डिफरेंशिएशन हम लोग पढ़ते हैं। तो हमने इस डिफरेंशिएशन को कर दिया ज़ीरो, है ना। अब इसमें से आप देखेंगे कि कुछ टर्म कॉमन लेकर कैंसिल किए जा सकते हैं, जैसे W tan theta, Sorry W sec square theta जो है इसमें से कैंसिल कर सकते हैं, सेक थीटा एक यहाँ से, डब्लू एक सेक थीटा यहाँ से, तो यहाँ बचेगा V R by V V R, एक बचेगा tan थीटा, तो tan थीटा को लिखेंगे sine theta by cos theta minus इसमें एक सेक थीटा बचेगा, उसको लिख सकते हैं one by cos theta is equal to zero, है ना। तो यहाँ से आप देखेंगे कि ये कॉस थीटा भी कॉमन लेकर के बाहर कर सकते हैं, तो यहाँ से साइन थीटा का वैल्यू आ गया V B R by V R, ठीक है। ये जो थीटा है ये थीटा बताता है डायरेक्शन कि मिनिमम ड्रिफ्ट के लिए कितने एंगल पर बोट को चलने की कोशिश करनी चाहिए, ये बताता है डायरेक्शन फॉर मिनिमम ड्रिफ्ट, है ना। मतलब कि मिनिमम ड्रिफ्ट के लिए ये थीटा का वैल्यू निकल गया। अब इस थीटा का वैल्यू अगर हम लोग इस इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर दें तो मिनिमम ड्रिफ्ट निकल जाएगा। जैसा कि हम लोग मैक्सिमम मिनिमम करते थे वही वाला कॉन्सेप्ट फिर से लगा रहे हैं। तो हम लोग इसमें ऐसा करेंगे कि डी मिनिमम निकालना हो तो V R minus V V R sine theta into W by V B R cos theta, जो ऊपर ड्रिफ्ट का इक्वेशन लिखा था ये वाला, इसी इक्वेशन को हमने लिखा है। बस अब क्या करेंगे, इसमें थीटा के जगह पर यहाँ से वैल्यू ला करके सब्स्टिट्यूट कर देंगे, ठीक है। तो ये आएगा D minimum is equal to V R minus V B R, sine theta का वैल्यू यहाँ से रखेंगे तो आएगा V V R by V R W divided by V B R. Cos theta को लिखा जा सकता है one minus sine square theta, और साइन स्क्वायर थीटा होता है V V R by V R का होल स्क्वायर, है ना। साइन थीटा ये है तो कॉस थीटा का वैल्यू इतना लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो V R square minus V V R square divided by V R into W into V R divided by V V R under root जो टर्म है V R square minus V V R square है ना। तो इसमें से कुछ टर्म कैंसिल हो जाएँगे। ये वाला जो टर्म है वी आर और ये वी आर कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो फाइनली ये जो आएगा डी मिनिमम का वैल्यू वो देखेंगे आएगा W into under root V R square minus V V R square divided by V V R, ठीक है। ये आ गया मिनिमम ड्रिफ्ट का वैल्यू, ठीक।